जय हिंद दोस्तों, मैं अंकित शर्मा लेकर आया हूँ preposition की एक और छोटी सी वीडियो। देखिए, वीडियो कुछ समय ना मिल पाने के कारण थोड़ी छोटी बन रही है, तो आप समझिए मैं कोशिश कर रहा हूँ। मैंने जैसे वादा किया था मैं डेली वीडियो डालूंगा, तो अब भी मैं वीडियो लेकर आया हूँ। देखिए, अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। देखिए, मेरे पास ये एक क्या है, बिल्डिंग, यहाँ कोई व्यक्ति खड़ा हुआ है। अगर वो व्यक्ति इसके ऊपर जंप करता है, आर पार जंप करता है, मैं जंप से रिलेटेड बात लेकर आया हूँ, तो अगर इसके ऊपर आर पार जंप करेगा तो हम क्या यूज़ करेंगे। ये तो छोटी सी चीज़ होगी। अब दूसरी चीज़ देखिए, अगर कोई व्यक्ति किसी बिल्डिंग के ऊपर से नीचे कूदता है तो हम क्या यूज़ करेंगे जंप के साथ। छोटी छोटी चीज़ें, ज़्यादा हैवी चीज़ें नहीं है। ये आपके पास कोई वेल मतलब कुआं या बकेट है, कोई व्यक्ति यहाँ खड़ा हुआ है और वो इसके अंदर जंप करता है तो क्या यूज़ करेंगे हम। और ऐसा भी हो सकता है कोई आपके पास चबूतरा यानी कि कोई प्लेटफॉर्म है, कोई व्यक्ति नीचे खड़ा हुआ है, वो यहाँ ऊपर जाता है तो हम क्या यूज़ करेंगे। छोटी छोटी चीज़ें जंप के साथ ही है, तो हमें कोई बस थोड़ी चीज़ों को समझना है। देखिए, अगर कोई चीज़ जंप है, अगर वो आर पार ही कूदेगा तो हम यूज़ करेंगे जंप ओवर। जंप के साथ क्या लेगा, ओवर। और वो ऊपर से नीचे कूदता है तो हम जंप के साथ यूज़ करेंगे जंप ऑफ। छोटी सी है, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है। अगर वो जंप के किसी के अंदर करता है तो हम करेंगे जंप इनटू। समझे दोस्तों, जंप ओवर are पार के लिए, ऊपर से नीचे के लिए जंप ऑफ, और अंदर कूदेगा जंप इनटू, और किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर कूदेगा तो जंप ऑन टू। ये हमारे पास चार जंप के लिए हैं। ऐसी बहुत सारी prepositions हैं जो जॉइंट होती हैं, तो हमें कुछ नहीं करना। देखिए, jump over, jump off, jump into और जंप ऑन टू, छोटी सी चीज़ें हैं। अब हम थोड़ा सा मैं आगे लेकर चलता हूँ। देखिए, वीडियो की क्लियरिटी और साउंड में थोड़ी दिक्कत है क्योंकि मैं मोबाइल से बनाता हूँ। अभी थोड़ा सा बजट बढ़ेगा तो मैं एक कैमरा ले लूँगा। पहले आप समझिए। देखिए, ये हमारे पास जंप ख़त्म हो चुका है। अब मैं आपके लिए थोड़ा सा आगे चलता हूँ। आगे कहाँ, हमारे पास तीन preposition होती हैं, इन, इनटू एंड इनसाइड।
ठीक, इनका कॉन्सेप्ट बच्चे पढ़ते हैं, रटते हैं, समझते हैं, लेकिन कुछ बच्चे तो जानते हैं, कुछ नहीं जानते। आज इनका कॉन्सेप्ट आपके कंठस्थ होगा, बिल्कुल तैयार होगा। देखिए, in into inside. In into का तो मोस्टली 80% जानते हैं, लेकिन इनसाइड का कोई कोई बच्चा जानता है। इन देखिए, जब कोई व्यक्ति पहले से किसी चीज़ के क्या होगा, शाबाश, अंदर। जैसे मैं हूँ, मैं रूम के क्लासरूम के अंदर हूँ, आप क्लासरूम के अंदर हो, तो वहाँ यूज करेंगे in. The students are in the class, पहले से ही मौजूद है। ये देखिए, ये तो हो गया इन का केस। इनटू का केस समझिए, ये कोई क्लासरूम है, कोई व्यक्ति छगनलाल गति के साथ इसमें प्रवेश करता है, तो जब कोई चीज़ गति के साथ अंदर प्रवेश करे तो हम वहाँ क्या यूज़ करेंगे, इनटू। जैसे the principal came into the room, क्योंकि जब वो रूम में आया होगा ना तो चल के आया होगा, गति के साथ आया होगा, और पहले से ही अंदर है तो हम यूज़ करेंगे इन, और गति के साथ अंदर आता है तो क्या करेंगे हम यूज़, इनटू। इसके बाद आता है इनसाइड। इनसाइड के बारे में बहुत छोटी सी चीज़ है, समझिए। इनसाइड होता है सीमा रेखा के अंदर। लो थोड़ा बड़ा लिखता हूँ क्योंकि पिछली वीडियो में कुछ ने कमेंट मारा था कि थोड़ा बड़ा लिखे। सीमा रेखा के अंदर, यदि कोई व्यक्ति किसी सीमा रेखा के यानी कि लाइन के कोई बाउंड्री है वो चारों तरफ से घिरी हुई नहीं है, अगर किसी बाउंड्री के अंदर है तो हम इनसाइड यूज करेंगे। जैसे मैं बात करूं इनसाइड the room या इन the room, शाबाश इन the room. लेकिन अगर बोलते हैं इनसाइड the door, क्या डोर चारों तरफ से बंद होता है? नहीं, डोर एक सीमा रेखा है, उसके दूसरी तरफ की बात कर रहा है, तो हम वहाँ क्या यूज करेंगे, इनसाइड the door. जैसे आपने रामायण देखी होगी, हमारी माँ सीता थी, वे एक लाइन रेखा थी, रेखा लक्ष्मण रेखा के भीतर थी, तो वहाँ in the Lakshman Rekha use नहीं करेंगे, क्या यूज करेंगे, इनसाइड the Lakshman रेखा। और वे कुटिया के अंदर थी, हट झोपड़ी के अंदर थी, वहाँ यूज करेंगे इन the हट। ये छोटी सी चीज़ें हैं। अब एक छोटा सा क्वेश्चन, आपने चिप्स तो सबने खाए होंगे, यहाँ लेज, बिंगो नहीं और अंकल चिप्स, फ्यूचर में आंटी चिप्स भी आएंगे। ये देखिए चिप्स का कोई पैकेट है, इसमें चिप्स हैं, यहाँ हम क्या यूज करेंगे? In, into, inside. In, into या इनसाइड। कुछ ने दिमाग चलाया होगा इन, हाँ हो सकता है आप सही हो। देखो मैं बताता हूँ, अगर कोई चीज़ सील बंद होती है ना, सील क्या होती है? पैक्ड, सील पैक्ड, वहाँ हम क्या यूज करते हैं? इनसाइड। शाबाश। सील पैक्ड के लिए क्या यूज होगा? इनसाइड। तो चिप्स इन the packet नहीं, इनसाइड the packet. तो हमने आज क्या सीखा? वीडियो छोटी है, नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा मैं। हमने क्या सीखा? Jumped over, jumped off, jumped into, jumped on to. फिर हमने सीखा इन, इनटू, इनसाइड।